गुदीवनिंग एविवन नाम डॉक्टर चेतन मितल ते आज असी गाल करांगे डाइबेटेस मिलेटस याने की शुगर दी बिमारी थे मैं चांदा सी भी अपा हर हफ्ते शुगर दी बिमारी थे थोड़ा बहुत दिसकस करिये ते आज शुरू आज मैं सिर्फ हिना दसना चांदा सी भी शुगर दी बिमारी अपा किस नूं कहने है ते ओदे डाल की दिक्कता हो सक दियाने इंगलिश शुगर दी महारे नूं डायबेटीस या डायबेटीस मिलेक्टरस कहां दे है ते अगले 15 मिंटाज मैं सिर्फ शुगर दे बारे मढ़ा जा दो चार शाब दसनुंगा भी शुगर हुंदी क्यों है ते इदे साइन सिंपन्स कीने इना दे लच्छन कीने ते किना अपने तरीके ना अबू पा सकने है शुगर दी मुमारी एक बड़ी ही कॉंप्लेक्स ची डिजीज है जे तुसी सजेपास से एक डियाग्राम देखो वो देंदर तुझ देखो के भी कार्पो हाइडरेट्स यानि कि अपा जे मिठा कुछ खाने है और आंत्री विच्छों खोन विच्छ चला जानदा है खोन विच्छ जाके जड़े सडाई कार्गन है पैंक्रियास पैंक्रियास दा काम किया है शुगर नू सेंस करदा है गुलुकोज नू सेंस करदा है बड़ देविच का गुलुकोज बाद गया है ते ओधे बदले इक हार्मोन है इंसुलिन ज ते ओ इंसुलिन जड़ी है ओ ग्लुकोज नू बाडी तो यूज करवान दिया है जे खून दे अंदरो दी बाडी सेल्स उन्नू ग्लुकोज नू एब्सॉब कर पांदेने ते अपना काम कर पांदेने जे इंसुलिन ना हुए ता जड़े शरीर ते सेल्स ने ओ ग्लुकोज यूज नहीं कर सकते ते जड़े ग्लुकोज फालतू बाड जान दिया है जड़े सेल्स ने यूज नहीं किता मालो ऐसी खाना खादा थे खाना खाके काविशारी ग्लुकोज अड़े अंदर आई लोड थोड़ी दी सी ते बाकी जड़ा ग्लुकोज बचदा है और लिवर ते मुसल्स जाके स्टोर हो जानदा है तो ओवर डे जदों अपा कुछ खा नी रहे तो होली-होली गुलुकोज दी लोड़ ताद्वी पेंदी है ते लेवर ते मुसल्स दे अंदरों गुलुकोज वापस आदी रहन दी है ते इस तरीके नाल साड़ा सारा जड़ा गुलुकोज है या शुगर है ये साड़ा श्रीर इस तरह रेगुलेट करदा है ते सब तो इंपोर्टेंट ओर्गन जड़ा आ गया वह आ गया पैंक्रियास जिने इंसुलिन रिलीज करनी है जे इंसुलिन रिलीज नहीं होगी ता गुलुकोज सेल्स दे अंदर नहीं जाएगा ते किते स्टोर भी नहीं होएगा इसी करके ज़े इंसुलिन ना हुए ता शुगर अंदर नहीं जाना ते लोका नूं कमजोरी महसूस हों दिया अप आधे लचना दे बात चावागे है उन्हें फोटो एक सिंपल त्रीके ना द ते सैल्स दे अंदर गुलुकोज नहीं जाऊगा ते इस पुछे रैनगे तिसेल्स दे और ट्रीके और फेभी कामने यह क्टामनी 경우 आशी सुने होगा दो तरह दी डाइबोटीज एक है गिया टाइप वन डाइबोटीज जड़ी की बच्पंच हुन दिया आम तो रते जड़े बच्चे तुसी देखे होंगे सिरस इंसुलिन पे जिन्दा रहे देने ते दुझी है गिया टाइबोटीज जड़ी की आम इंसुलिन होंदी ने रहे दमाजर च्प्राइबोटीज जड़ी ते यह एद्या दी जड़ेस लेकिन इंसुलिन नी नहीं होंदी आइबेड लेकिन इंसुलिन क्रोड़ी यानि की इइन्सुलीन पेदा हुई लेकिन इसि गालते टाइब टू डायब्टीज शुरू हो जो आता है लेकिन फिर भी शुगर दे लच्छन यानि कि ब्लाट दी शुगर वंदी पही है और अप्पा डायब्टीज केने है तो पैदा हो रही है क्योंकि इंसुलिन अपना काम नहीं कर पा रही है ते खोड़ा जा मैं होर विस्तार दस्या थे भी टाइप बान टाइप टू डाइबोटीज फरक की है टाइप बान जड़ा है गया है कुछ इंसुलिन प्यादा ही नहीं हों दी एदा इंसिडेंस बद्धा पर आपनी दुनिया दे अंदर वो किसी कारणा करके भी साढ़े सेल अपने ही अपनी पैंक्रियास दे खिलाफ काम करते ने इंसुलिन टाइप डाइबोटीज जड़ी है गया है इंसुलिन डिपेंडेंट टाइप डाइबोटीज उबधी जन्दी पही है गया एदे कारण सा नों पता नहीं है लेकिन सटनली सिंप्टम्स पैदा हुन देने इंदा बच्यानों या यांग एडर्ट्स नों डेली इंसुलिन लेनी पेंदिया जिन्दा रहन वास्ते टाइप टू डाइबोटीज चा उच इंसुलिन या तक पैदा हो रही है या उस इंसुलिन तो पैदा नहीं हो रहा है क्योंकि जड़े बंदे बहुत ज़्यादा ख जड़ा इंसिडेंस है यानि कि ये बिमारी बहुत तेजी नाल वाद रही है तो यदा मेन कारण है लोग खान पान वाद गया ते मोटापा वाद गया जिदे कारके वो लोग शुगर नूं हजम नहीं कार पारे तो शुगर लगाता खूंच वदी जा रही है तो वदी अनहेल्दी इटिंग जे अपा हाई कार्पोहाइट्रेट प्रडक्स खावांगे जिदे नाल खूं दे अंदर बहुत ज्यादा शुगर दी मात्रा रवे ते ओ शुगर अपा हजम ना कर पाई है ये सड़ा खून हजम ना कर पाई जया श्रीर हजम ना कर पाई तो शुगर जे अंदर शुगर दी मात्रा रवदनी शुरू हो जनी एक खूनで अंदर शुगर दी मात्रा रवदनी शुरू हो जनुए इस करकर डाबटी पाई से favorite छान्स्선 करकर देन Kinि जो कोई बंदा ओवर्वेट होए यानि कि खा खाके उना ने अपने ब्लड चे शुगर लेवल उद्धे बदाया होए तो श्रीर है जमना कर पाए तो ओवर्वेट इस बनाव दी रिस्क फैक्टर्स से पारी होना श्रीर जे पारी है ते ओ तांग करेगा ते शुगर दा रिस अग्साइज नी कर दे ता ओव मसल्स दे अंदर स्टोड रह जान दिया है ते ओव मसल्स ऐल्स होड शुगर लेजन दे काबिल ने दे तो इसकार के जैड़े बंदे एक्साइज कर देने ओव शुगर दा टर्नोवर गदा आई जान दे यानि कि शुगर जदो खाना खाने आके मसल्स बैठ जान दिया है जदो आपा हरकत कर दिया है एकतास अड़ा आपा अर कंट्रोल हो जान दे बड़ दूजा ओज़गी शुगर मसल्स बैठी हुई ओ यूज हो जान दिया ते मुड़के फेर ओ जदो भी आपा खाना-खान ने आ ते जड़े खून दे अंदर शुगर आई उन्हों मसल्स लैंज जोगे हो जाने ने इस कारके ए चार रिस्क फैक्टर्स बड़े इंपॉर्टन डिस्क फैक्टर्स नहीं यह ना थे बेशते रिस्कोर बनाएगे ने ते ओर रिस्कोर अपा गाल करांगे किसी होर दिन बट ए चार चीजा जिना नू लगद तो देखो के भी एकना एली वरी शुगर फड़ी जाना दूजा जदो शुगर होगी है ते उच्छी शुगर कंट्रोल ना होना उना सारे आज यह लक्षन आंगे ते सब को इंपॉर्णन है थकावट जे किसीनों थकावट बहुत ज्यादा रही है ते लगातार पार कटद होन दिये इस करके पशाब ज्यादा ज्यादा बारी पशाब रानदब लों थकावट रहेगी ति जिथे विफ़ा कंट्रोल चुबन मैसूस ना होना ते हमेशा जलन पैदा होना या फिर करंट आना पैराच लगे भी पैराच अच भी मची भी है न एजडे लक्षन ने बैसिकली नर्व्स डैमेज होन करके होंदेने ते यह शुगर दे करके आम होंदेने ते बंदा हमेशा प्यासा रहन दा ते कई जयदा बाद जान दिए ने ते बंदियां अपनी sexual issues खड़े होने शुरू होने शुरू होने इस करके शुगर दा पैलना तू न कंट्रोल का लएना बहुत ज़रूरी है जै नहीं होएगा ते दिक्कता वदनिया शुरू हो जानी है उनना दिक्कता चिडियां दिक्कता ने एफेक्ट करता है विपेडी वर्दा है गया स्ट्रोक क्लेस्टरि जमां देने रहाँ हो है घैड़ी होड़ी होड़ी आदर आज पैर करके पैर सुन रहा हिले होडी होडी पहले दर्द हों दे हैं पर जादा जूरी है दर्द खतम हो जाना है जो बंदेनों हाट टैक आवे शुगर दे बेशन कई वरी चाती दर्द ही नहीं होंदा है तो इस करके शुगर कंट्रोल रखी जावे ते यह दिक्कता नहीं आ दिया बेट ओवर टाइम शुगर देना ले दिक्कता पैदा हो जानी है ते उन्हों समझ आया जान दा भी जे दिल्च बेचैनी होगे पसीन आवे आसे पासे बेचैनी लगे या दर्द ना भी होंदा होगे ताम यह उन्होंनों हाट दा चेक अप्रना चाहीद है ते शुगर दे पेशन दा दुसी आम तोर दे देख्या होना ओवर टाइम किड्नी दे दिक्कता न आपानों जे शुगर कंट्रोल होगे ते अखान दिक्कत दिले किती जा सकती है या कदी होएगी नहीं ते यह मैं थोड़ा जा इस वरी गाल करना चांदा सी शुगर दे आम दिक्कता पारे जे थोड़े प्लीज कोई कोई कुश्चन होनगे ते प्लीज यूर वेलकम टू पोस्टर कमेंट से असी वर्दा जवाब दवाँगे मैं एक या दो कोश्चन होन ले सकता नीता उत्तबाद मैं कमेंट से जवाब देंदा लूँगा थैंक्यू सो मच झाल